हे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुफियान और आप देख रहे हैं सुफियान टेक्नोलजी तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं टिक टॉक बैन हो चुका है गाईज और दोस्तों 59 अनदर एप्स भी दोस्तों बैन हो चुके हैं लेकिन दोस्तों उसमें से बहुत सारे ऐसे एपसों के जो बैन हो चुके हैं एनि कि उसी की तरह काम करेंगे तो दोस्तो जल्दी समलोग इस वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तो चलिए बात करते हैं लिष्ट के पहले एप के बारे में वो है दोस्तो टिक टॉक ही मेन कॉंट्रवर्सी का जड़ है दोस्तो लेकिन दोस्तो इंडिया में इसका एक अल्टरिनेटिव एप है चिंगारी एप है दोस्तो एक ये दोस्तो बिल्कुल टिक टॉक के त वहाँ पर आप फेमस हो जाएं, क्योंकि चिंगारी एप के फॉलवर्स दिन बाद दिन बढ़ते जा रहे हैं, वहाँ पर और जल्दी जल्दी डाउलोड लोगों के हो रहे हैं, चलिए दोस्तों बात करते हैं, सेकेंड आप के बारे में, वह है दोस्तों UC ब्राउजर, तो द स्पीट देता हैं, यानि के बाद डाउलोड और अच्छा होता है, और सबसे बड़ी बात वहाँ पर प्राइवसी को सबसे हाई प्रायोटी दी गई है, तो दोस्तों अगर आपको और एक और चाहिए, तो आप जियो ब्राउजर के साथ जा सकते हैं, जियो ब्राउजर भी अच्छा को सकैनर भी बहुत अच्छा पोपटDонец-ट को सकैनर है, भी तो वह सारी ऐनी से सिरॡ़ होते हैं, अगर दूसरे आपकी बात करें, तो माइक। soft का office lens ये भी बहुत अच्छा चाहने रहे गाईस दोनों एप बहुत बेस्ट है अब अपने इस आप से दोस्तों चूज कर सकते हैं चैलिए दोस्तों बात करते हैं अगले आप के बारे में वह वीचाट तो दोस्तों वीचाट आप सूच रहोंगे यार वीचाट तो कोई करते हैं और दोस्तों यही वीचाट दोस्तों वरून धावन और परिहने चुपण करते थे इंडिया में तो दोस्तों इसका अलडिनेटिव एक लिए WhatsApp और WhatsApp हम लोग सब ये वीज़ करते हैं मैं बस इसी दोस्तों बता दिया चलिए दोस्तों बात करते हैं लिश्ट के अग दिखने को मिल जाएंगे, सबसे पहला अंटिनेटिव है काइन मास्टर, जिसे दोस्तों मैं भी ये वीडियो आइडिट करने वाला हूँ, काइन मास्टर बहुत ही अच्छा वीडियो अडिटर अप है, आप इससे बहुत कुछ कर सकते हैं, अगर इसका अगोर आपको देखने को मिल जाते हैं, चलिए दोस्तों बात करते हैं अगले आपके बारे में, वे दोस्तों Beauty Plus, तो दोस्तों beauty plus बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं, अपने आपको सुन्दर दिखाने के लिए, ज्यादा तर दोस्तों लड़ीयां यूसे करते हैं, और दोस्तों मेर बहुत हाई-level वाली editing कर सकते हैं जैसे आप Photoshop में करते हैं तो दोस्तों मैं अगर बोलूँगा तो आप Pixar के साथ आपको editing आती है तो दोस्तों आप बहुत कुछ कर दिया नहीं आती है तो या tutorial बहुत सारे है जाकि यूट्यूब पर देख लो यार चलिए दोस्तों बात करते हैं junk clean जो due के जितने एपस होते है DU जो cleaner करते है RAM को clean कर देते हैं junk file को clean कर देते हैं वो सब apps के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों इन लोगों का बस एक ही alternative है वो Google का दोस्तों जो files all app है ना उसमें दोस्तों आपको बहुत साथे junk cleaning का option मिल जाता है junk clean कर सकते हैं, RAM clean कर सकते हैं वो भी बहुत अच्छा app है Google का app है दोस्तों और दोस्तों मैं आपको recommend करूँगा कि आप file manager के जिगा Google का file manager यूज किया करी है आपको बहुत साथे options देखने को मैं जाएंगे चलिए दोस्तों बात करते है another app के बारे में वो है दोस्तों share it तो दोस्तों share it जो है दोस्तों बहुत ही अच्छा दोस्तों file transfer एक app हो गया दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से आप कोई भी चीज़ को transfer कर सकते थे बहुत अच्छा speed आप लोगों को देखने को मिलता था लेकिन दोस्तों वो भी तो ban हो चुका है न गाइस तो यहाँ पर दोस्तों मैं अगर alternative की बात करूँ तो यहाँ पर सबसे पहले alternative आता है गाइस Google के तरफ से files तो दोस्तों जो Google का files वाला जो app है बहुत ही अच्छा app है आप उसमें दोस्तों बहुत सारे काम कर सकते हैं file transfer कर सकते हैं junk को clean कर सकते हैं पर दोस्तों आपको बहुत सारे options देखने को मिल जाएंगे तो सबसे बड़ी बात Google का app है तो यार दोस्तों कोई tension नहीं होगा privacy आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी अगर आपको इसका और एक alternative चाहिए तो इस दोस्तों एक जापया करके एक app है वो भी दोस्तों एक file transfer वाला एक app है उसको भी आप try कर सकते हैं तो मैं दोस्तों जापया यूज़ करता हूँ अच्छा लगता है थोड़ा fast speed दिखने को मिल जाता है तो दोस्तों बस यही जो main main apps थी जो ban हुए थे जिससे आपको दोस्तों फर्क पढ़ने वाला था कि यार यह सब apps तो ban हो जा रहा है और एक नहीं वीडियो में हमें सब्सक्राइब को खुसरा हो शालोग बाइ